नमस्कार, मैं हूं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। आज शाम तक की खबरों को जानने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। Bihar में पहले दिन करीब उनासी हजार युवाओं को लगी corona vaccine की पहली डोज। तीसरी लहर की आशंका से पहले तैयार है Bihar सरकार का mega plan. तेज आंधी बारिश को लेकर कुछ जिलों के लिए yellow alert हुआ जारी। देश भर में 24 घंटे में आए साढ़े तीन लाख से ज्यादा कोरोना के मामले। तो आइए अब जानते हैं खबरें विस्तार से। Patna के बाद Katihar से आया कालाबाजारी का बड़ा मामला। एक तरफ जहां Bihar सरकार और आम लोग कोरोना महामारी से त्रस्त है, तो दूसरी तरफ इंसानियत को शर्मसार करने वाले ऐसे भी कुछ लोग हैं जो इस विकट परिस्थिति में भी आवश्यक चीजों में घपला करते हुए बाज नहीं आ रहे हैं। ताजा मामला Katihar जिले से आया है, जहां रेलवे स्टेशन से देर रात ऑक्सीजन सिलेंडर की बड़ी खेप को जब्त किया गया है। इसके तहत लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस से दो सौ छब्बीस ऑक्सीजन सिलेंडर को बरामद किया गया है, जो कि छह किलो के हैं। वहीं मौके से सिलेंडर ले जा रहे लोग फरार हो गए हैं। इस बारे में Katihar डीएसपी और एसडीएम ने इसे प्रारंभिक जांच में कालाबाजारी का मामला बताया है। उन्होंने कहा कि किसी व्यवसायी के द्वारा इन ऑक्सीजन सिलेंडरों को ट्रेन से लाया गया था। वहीं डॉक्यूमेंट नहीं रहने के कारण वे ऑक्सीजन सिलेंडर छोड़कर भाग करे हुए। वहीं अब तक इसके लिए कोई दावेदार नहीं आए हैं। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच में जुट गई है। Takht Shri Harmandir Sahib में लंगर के साथ फ्री oxygen camp की शुरुआत। Patna साहिब में स्थित सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह की जन्मस्थली Takht Shri Harmandir Sahib की ओर से महामारी के इस दौर में नेक प्रयास किया जा रहा है। इसके तहत Patna वासियों को ऑक्सीजन के लिए मारामारी और भागदौड़ ना करना पड़े, इसके लिए गुरुद्वारे की तरफ से निःशुल्क ऑक्सीजन भरने का काम किया जा रहा है। इसके लिए oxygen camp Patna city के कंगन घाट पर लगाया गया है। यहाँ पर दिन के आठ बजे से रात आठ बजे तक के बीच जरूरतमंद लोग खाली सिलेंडर में ऑक्सीजन भरवा सकते हैं। वहीं तख्त साहिब प्रबंधक कमेटी की महासचिव सरदार महेंद्र पाल सिंह ढिल्लन ने बताया कि शहर में बढ़ते महामारी और ऑक्सीजन की कालाबाजारी को रोकने के लिए यह फैसला लिया गया है। हर जरूरतमंद को मुफ्त में ऑक्सीजन दिया जाएगा। सीएम ने की Corona Warriors और सामाजिक संगठनों की सराहना। कोरोना की दूसरी लहर में भी हमारे कोरोना योद्धा डटकर लोगों की मदद के लिए खड़े हैं। चाहे डॉक्टर्स, स्वास्थ्यकर्मी या पुलिस प्रशासन, सफाईकर्मी या फिर सामाजिक संगठन से जुड़े लोग हो, ये सभी दिन रात इस वायरस को हराने में और लोगों की मदद में जुटे हैं। इनके हौसला अफजाई को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी सराहना की है। सीएम नीतीश कुमार ने कोरोना योद्धाओं और सामाजिक संगठनों को उनके साहसिक कार्य के लिए ट्वीट कर इन सभी का आभार जताया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि कोरोना के इस संकट काल में सरकार सभी जरूरी कदम उठा रही है। इस आपदा से निपटने में बेहद ही धैर्य, अनुशासन व हिम्मत के साथ काम करने वाले चिकित्सकों, नर्सों, सफाई कर्मियों, प्रशासन और पुलिस के लोगों सहित सभी कोरोना योद्धाओं को हम पूरे Bihar परिवार की तरफ से आभार व्यक्त करते हैं। इसके साथ ही सामाजिक संगठनों से जुड़े लोग और युवा के काम को भी सराहनीय कहा। वहीं मुख्यमंत्री ने मिलकर इस जंग को जीतने का संकल्प दोहराया है। Bihar में पहले दिन करीब उनासी हजार युवाओं को लगी corona vaccine की पहली डोज। राज्य भर में बीते दिन रविवार से 18 से 44 साल के युवाओं के लिए कोरोना टीकाकरण अभियान की शुरुआत कर दी गई है, जिसके तहत पहले ही दिन इस उम्र के बीच के उनासी हजार दो सौ लोगों ने वैक्सीन की पहली डोज लगवाई है। इसे लेकर रविवार को राज्य में 624 टीकाकरण केंद्र बनाए गए थे, मगर पहले दिन वैक्सीन लेने के लिए लोगों की भीड़ को देखने के बाद से आज यानी कि सोमवार से सेंटरों की संख्या बढ़ाने का फैसला लिया गया है। इन केंद्रों पर टीका के लिए सुबह नौ बजे से ही युवाओं के आने का सिलसिला शुरू हो गया। इस क्रम में Bihar के युवाओं के बीच वैक्सीन लगवाने में काफी उत्साह था। वहीं इस दौरान कई केंद्रों पर निबंधन कराने के बावजूद पासवर्ड नहीं मिलने के कारण युवाओं को परेशानी उठानी पड़ी, तो दूसरी तरफ कई जगहों पर केंद्र पर कई व्यक्ति बिना रजिस्ट्रेशन के भी पहुंच गए थे, जिन्हें रजिस्ट्रेशन करवाने को कहा गया। तेज आंधी बारिश को लेकर कुछ जिलों के लिए येलो अलर्ट हुआ जारी। Bihar के करीब सभी जिलों में प्री मानसून के दौर में मौसम सुहावना बना हुआ है। वहीं कई जगहों पर आंधी बारिश जैसी स्थिति देखने को मिल रही है। इस क्रम में Patna मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक वर्तमान में पूर्वी उत्तर प्रदेश से लेकर असम तक एक ट्रफ लाइन गुजर रही है। वहीं Bihar, झारखंड एवं पश्चिमी बंगाल से जुड़े इलाके में भी एक चक्रवात बना हुआ है, जिससे प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में नमी के साथ ही बारिश की स्थिति बताई गई है। वहीं बता दें कि वज्रपात के कारण रविवार को पांच लोगों की मौत Bihar में हुई है। पिछले चौबीस घंटे में राज्य में सबसे ज्यादा बारिश दरभंगा में 14 मिलीमीटर बारिश हुई। वहीं फारबिसगंज में 12 मिलीमीटर एवं सुपौल में 4 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई है। इसे लेकर आज के लिए प्रदेश में येलो अलर्ट जारी करने के साथ ही मौसम विभाग ने सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, सिवान और सारण के लिए दोबारा अलर्ट जारी किया है। Industries Association ने Bihar सरकार को पत्र लिख करके वैक्सीनेशन में तेजी की मांग। लॉकडाउन में Bihar के उद्योग सेक्टर को छूट मिली है और इससे जुड़े काम जारी है। वहीं इस दौरान इंडस्ट्रियल एरिया से जुड़े लोगों के बीच बढ़ते संक्रमण के खतरे को देखते हुए Bihar Industries Association ने राज्य सरकार को पत्र लिखकर कई मांगे रखी है। इसके तहत एसोसिएशन के सभागार में टीकाकरण केंद्र खोलने और यहाँ उद्योग से जुड़े लोगों का टीकाकरण करने की मांग की गई है। इस संबंध में एसोसिएशन के अध्यक्ष रामलाल खेतान का कहना है कि उद्योग सेक्टर से जुड़े काफी लोग संक्रमित हुए हैं। वहीं अभी तक उद्योग से जुड़े लोगों का पूर्णतया वैक्सीनेशन नहीं किया गया है। इसके लिए जल्द वैक्सीनेशन की रफ्तार को बढ़ाकर लोगों का टीकाकरण कराने की मांग की गई है। वहीं उन्होंने तीसरी लहर की आशंका जाहिर करते हुए निजी अस्पतालों में दोबारा वैक्सीन देने की शुरुआत करने व शहरों और गांवों में ज्यादा से ज्यादा वैक्सीनेशन सेंटर खोलने का सुझाव भी रखा। तीसरी लहर की आशंका से पहले तैयार है Bihar सरकार का मेगा प्लान। कोरोना की तीसरी लहर को लेकर भी कई डॉक्टर्स और जांच टीम आगाह कर रहे हैं। इसके लिए Bihar सरकार पहले से ही मेगा प्लान के तहत तैयारी रखने वाली है। इसके तहत Bihar के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने राज्यवासियों को ऑक्सीजन को लेकर जल्द ही आत्मनिर्भर बनने का आश्वासन दिया है। वहीं उन्होंने कहा है कि रेमडेसिविर की भी कोई कमी नहीं होगी। वहीं उन्होंने बताया कि ऑयल इंडिया के सहयोग से Bihar में पांच जगहों पर पीएसए प्लांट लगाए जा रहे हैं। सबसे बड़ा प्लांट पीएमसीएच का होगा, जहां 5000 लीटर प्रति मिनट ऑक्सीजन का उत्पादन होगा। वहीं अनुमंडल स्तर पर भी ऑक्सीजन प्लांट लगाए जाएंगे। इसके साथ ही राज्य के सभी नौ मेडिकल कॉलेजों में अगले तीन महीने में अठारह करोड़ की लागत से प्रति मिनट ढाई हजार लीटर ऑक्सीजन उत्पादन करने वाला प्लांट लगाया जा रहा है।
मार्च 2022 तक 36 करोड़ भारतीयों को मिलेगा Sputnik V vaccine. कोविड 19 के बढ़ते प्रभाव के बीच भारत में अलग अलग वैक्सीन लगाई जा रही है। इस बीच रूस से भेजी गई Sputnik V vaccine भी जल्द ही भारत के लोगों को लगाई जाएगी। खबरों की माने तो अगले साल इकतीस मार्च 2022 तक करीब 36 करोड़ भारतीयों को रूस की corona vaccine Sputnik V लग चुकी होगी। मई 2021 से लेकर मार्च 2022 के बीच भारत में करीब तीन सौ इकसठ मिलियन वैक्सीन यानी कि करीब 36 करोड़ से ज्यादा corona vaccine का इंतजाम सुनिश्चित हो चुका होगा। भारत में वैक्सीन के इंतजाम से जुड़े अधिकारियों के हवाले से यह जानकारी सामने आई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि इसी महीने की शुरुआत में एक मई को भारत को पहली खेप में Sputnik V की 15 लाख डोज मिल चुकी है। Bihar के बेगूसराय जिले में डॉक्टर ने निभाया मानवीय कर्तव्य। कोरोना की इस वैश्विक महामारी के बीच जहां कई पीड़ित मरीजों के अपने परिजन भी बीमार होने के डर से साथ छोड़ रहे हैं, वहीं इंसानों को दोबारा जीवन देने वाले डॉक्टर अपने प्रोफेशन के साथ ही सामाजिक दायित्वों की भी पूर्ति कर रहे हैं। ताजा उदाहरण बेगूसराय जिले से आया है, जहां बछवाड़ा प्रखंड के निवासी एक कोरोना मरीज की मौत के बाद कोई भी गाँव के लोग दाह संस्कार के लिए तैयार नहीं हुए, जिसके बाद बछवाड़ा पीएचसी के प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर रामकृष्ण ने मृतक के शव को मुखाग्नि दी और हिंदू रीति रिवाज के तहत उन्होंने शव का अंतिम संस्कार भी किया। दरअसल मृतक धीरेन्द्र सिंह का इकलौता पुत्र चंडीगढ़ में रहने के कारण नहीं आया, जबकि उसके भाई और भतीजे भी कोरोना से बीमार हैं, जिसके बाद सिर्फ मृतक की पत्नी ही अयोध्या गंगा घाट पहुंची, जिसके बाद वहां डॉक्टर ने मानवीय कर्तव्य निभाते हुए मिसाल पेश किया। उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने वर्चुअल बैठक कर की समीक्षा। गया जिले के प्रभारी मंत्री सह राज्य उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने कोरोना संक्रमण और ऑक्सीजन की उपलब्धता सहित अन्य मुद्दों को लेकर बीते दिन एक वर्चुअल बैठक का आयोजन किया, जिसमें विधान परिषद के सभापति पूर्व सीएम जीतन राम मांझी, कई सांसद व विधायक आदि शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने जनप्रतिनिधियों से प्रशासन को रचनात्मक एवं सकारात्मक सहयोग देने की बात कही। वहीं कहा कि कोरोना की लड़ाई हम सबको मिलकर लड़नी है। इस क्रम में मंत्री ने राज्य में चल रहे उन्नीस ऑक्सीजन प्लांट के अलावा तीन और प्लांट लगाने की बात कही है। वहीं गया में ऑक्सीजन की कोई कमी ना हो, इसके लिए भी प्रशासन को मुस्तैद रहने को कहा। वहीं इस दौरान उन्होंने गया जिला पदाधिकारी से गया में आए विदेशी जो लॉकडाउन में यहां से अपने देश नहीं जा पा रहे हैं अथवा किसी कार्य से यहां रुके हैं, उनका विशेष रूप से ध्यान रखने की भी बात कही। Chirag Paswan ने खुद को किया होम आइसोलेट। लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और जमुई के सांसद Chirag Paswan बीमार हो गए हैं, जिसके बाद कोरोना वायरस संक्रमण के लक्षण दिखते ही खुद को उन्होंने आइसोलेट कर लिया है। इस दौरान चिराग ने खुद की आरटीपीसीआर जांच भी करा ली है। हालांकि उनकी जांच रिपोर्ट आना अभी बाकी है। फिलहाल वे दिल्ली में हैं और इस बारे में आज सुबह ही उन्होंने ट्वीट करके जानकारी दी है। चिराग ने ट्वीट कर बताया कि कोरोना के लक्षण जैसे कि बुखार और सिर दर्द जैसा महसूस होने के बाद उन्होंने आरटीपीसीआर जाँच के लिए सैंपल दे दिया है। इसके साथ ही ट्वीट में उन्होंने अपने संपर्क में आए सभी लोगों को सावधान रहने और जांच कराने की सलाह भी दी है। वहीं इस ट्वीट के बाद से ही उनके शुभचिंतकों ने जल्द ही उनके स्वस्थ होने की भी कामना की।
कोरोना ने ले ली बीजेपी एमएलसी सहित बड़हरिया एमएलए के भाई की जान। Bihar में कोरोना वायरस का कहर जारी है, जहां आए दिन वायरस से आम लोगों की मौत का आंकड़ा बड़ा हो रहा है। वहीं इसकी चपेट में आम नेता, अधिकारी सहित लोग भी आ रहे हैं। वहीं कोरोना वायरस से बीजेपी के एमएलसी टुन्ना पांडे व सिवान के बड़हरिया विधायक बच्चा पांडे के भाई उनचालीस वर्षीय धनंजय पांडे अपने जीवन से हाथ धो बैठे हैं। जानकारी के मुताबिक धनंजय पांडे की तबीयत अचानक खराब हुई थी, जिसके बाद सिवान में चौबीस अप्रैल को कोरोना का एंटीजन टेस्ट करवाने में वे अपने विधायक भाई और भतीजा सहित पॉजिटिव पाए गए, जिसके बाद घर पर ही तीनों का इलाज शुरू हुआ। इस दौरान धनंजय की तबीयत में कोई सुधार नहीं होता देख उन्हें गोरखपुर में इलाज के लिए हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया, जहां इलाज के दौरान रविवार की रात डेढ़ बजे उनकी मौत हो गई। वहीं दूसरी तरफ कोरोना वायरस ने भाजपा से एमएलसी टुन्नाजी पांडे की भी जान ले ली है। वैक्सीन की बर्बादी करने में Bihar बना छठा राज्य। Bihar में एक तरफ राज्य सरकार वैक्सीन की कमी को लेकर केंद्र सरकार को पत्र लिख वैक्सीन पूर्ति की बात करती है, वहीं दूसरी तरफ रिपोर्ट के मुताबिक Bihar में वैक्सीन की एक बड़ी खेप बर्बाद हो रही है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक रिपोर्ट जारी कर दस ऐसे राज्यों की लिस्ट बनाई है जहां वैक्सीन बर्बाद हो रहे हैं, जिसमें से Bihar का स्थान छठा है। इस लिस्ट में Bihar चार दशमलव नौ छह फीसदी के साथ छठे स्थान पर है, जबकि सबसे ज्यादा वैक्सीन वेस्ट करने के मामले में लक्षद्वीप पहले स्थान पर है। यह रिपोर्ट नौ मई तक की है। आपको बताते चले कि नौ मई से ही Bihar में अठारह से ऊपर उम्र वाले को वैक्सीन लगाने की शुरुआत की गई है। ऐसे में उम्मीद है कि Bihar में अब वैक्सीन की बर्बादी कम हो सकती है। श्रीलंका दौरे के लिए तैयार होगी भारत की दूसरी टीम। जुलाई में सीमित ओवरों की सीरीज के लिए भारतीय टीम श्रीलंका का दौरा करने वाली है। वहीं इस बारे में बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली ने कहा है कि इस टीम में कप्तान विराट कोहली, रोहित शर्मा जैसे बड़े खिलाड़ी इस दौरे का हिस्सा नहीं होंगे। दरअसल वे इस समय इंग्लैंड के खिलाफ पांच मैचों की टेस्ट सीरीज की तैयारी में जुटेंगे। इस संबंध में सौरव गांगुली ने कहा कि बीसीसीआई ने जुलाई के महीने में सीनियर पुरुष टीम के लिए सीमित ओवरों की सीरीज की योजना बनाई है, जहाँ वे श्रीलंका में टी और वनडे मैच खेलेंगे। इस दौरान श्रीलंका दौरे पर पांच टी ट्वेंटी और तीन वनडे मैचों की सीरीज हो सकती है। देश भर में चौबीस घंटे में आए साढ़े तीन लाख से ज्यादा कोरोना के मामले। देश भर में कोरोना मामलों का आंकड़ा बढ़ना जारी है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक बीते चौबीस घंटे में कोरोना के तीन लाख छियासठ हजार एक सौ इकसठ नए मामलों की पुष्टि हुई है। वहीं इस दौरान कुल तीन हजार सात सौ चौवन मरीजों की जान चली गई है। इस दौरान तीन लाख तिरपन हजार आठ सौ अठारह लोग कोरोना से रिकवर भी हुए हैं, जिसके बाद कुल एक्टिव केस देश में सैंतीस लाख पैंतालीस हजार सात सौ बत्तीस हो गई है। वहीं अगर हम बात अपने Bihar की करें तो Bihar में बीते दिन के बीते चौबीस घंटे में कुल ग्यारह हजार दो सौ उनसठ नए कोरोना के केस आए हैं। वहीं इस दौरान तेरह हजार तीन सौ चौसठ लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं, जिसके बाद Bihar में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या एक लाख दस हजार आठ सौ चार हो चुकी है। वहीं अच्छी खबर यह है कि Bihar में रिकवरी रेट बढ़कर अस्सी दशमलव सात एक फीसदी हो चुका है। तो आइए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपने अब तक corona vaccine के लिए रजिस्ट्रेशन करवाया है या नहीं? आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और Bihar से जुड़े खबरों से अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहें Bihari news के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।